Welcome back to food funda Khushboo. आज के वीडियो में आप देखेंगे jain recipe से छोले बनाना और साथ ही आप देखेंगे बाहर से क्रिस्पी, अंदर से soft instantbhature जो एकदम ही फटाफट बन जाएंगे। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं ये delicious recipe chole with jain recipe and instantbhature. इसके लिए मैंने एक कप छोले को रात को छः से सात घंटे हमें भिगोना है। भिगो लिया था रात को और सुबह इसे मैंने कुकर में सिक्स टू सेवन विसल तक बॉईल कर लिया है। ग्रेवी के लिए मैंने ये मगज और पोस्त के दानों को भिगो के रख लिया है। इसे सिर्फ आधा घंटा भिगोने की ज़रूरत है। अब सबसे पहले हम भटूरे का आटा लगाएंगे, जिसके लिए मैंने टू एंड हाफ कप मैदा लिया है, साथ में लिया है हाफ कप रवा, एक टीस्पून शुगर और एक टीस्पून सॉल्ट और एक टेबलस्पून ऑयल डाल के इन सबको मिक्स कर लें। अब इसका आटा हमें इंस्टेंट तरीके से लगाना है, जिसके लिए हम यूज़ करेंगे सोडा। जो ड्रिंकिंग सोडा आता है वो हमें लेना है, कोई भी ब्रांड का हो बट फ्लेवर वाला नहीं होना चाहिए। और ध्यान रखें कि सोडा जो हो वो रूम टेम्परेचर पे हो, ठंडा ना हो। इसे आप थोड़ा-थोड़ा डालते जाएं और एकदम सॉफ्ट आटा लगाएं। ये ढाई कप मैदा में कम से कम पौना से एक कप सोडा यूज़ होता है। अब ग्रेवी के लिए मैंने लिया है टमाटो और हरी मिर्च और साथ ही में जो हमने दाने भिगोए थे वो, इसकी पेस्ट करके हम प्योरी बना लेंगे। अब एक कढ़ाई में हम एक चम्मच बेसन को एकदम लो फ्लेम पे सेक लेंगे। जब बेसन सिक जाए तो इसे अलग से निकाल के रख लें। अब एक पैन में मैंने तेल गरम किया है, जिसमें जीरे को क्रैकल होने दें और साथ ही में डालेंगे लाल मिर्च। थोड़ा सा बघार अलग से निकाल के रख लें। अब इस तेल में हमने डाला है ग्रेवी को और ग्रेवी को दो से तीन मिनट तक अच्छे से कुक होने दें। देखिए ग्रेवी कुक हो गई है। अब इसमें मैंने डाला है मसाले, जिसमें हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और छोले मसाला। साथ ही में हमने डाला है नमक के अकॉर्डिंग, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और काला नमक। अब मसालों को भी हमें अच्छे से एकदम भून लेना है। छोले मसाले से छोले में फ्लेवर अच्छा आ जाता है। ये देखिए मसाले मेरे भुन के रेडी हो गए हैं। तो अब साथ में मैं जो ये मेरे बॉईल हुए हुए छोले हैं, देखिए अच्छी तरीके से एकदम कुक हो गए हैं। ऐसा आपको सॉफ्ट कुक कर लेना है। अब इसे हम डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एकदम अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसमें हमने आलू यूज़ किया है ना अनियन, तो इसे थिक करने के लिए मैंने जो बेसन सेक के रखा था एक चम्मच, वो हम इसमें अब डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए आप देख सकते हैं ये थिक होने लगा है। एक से डेढ़ चम्मच हम बेसन डाल लेंगे इसमें। अब इसमें हम पानी डाल देंगे और साथ ही में इसे मिक्स कर लें। और अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला।
गरम मसाला।
और खटाई के लिए मैंने डाला है इमली का पल्प। अगर आप इसे ना डालना चाहें तो आप अमचूर डाल सकते हैं। और साथ में हम डालेंगे सूखी हुई पान मेथी। इससे एक फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। छोलों को आप ट्राई करें कि आयरन कढ़ाई या एल्यूमिनियम कढ़ाई में बनाएं, जिससे छोले थोड़े डार्क कलर के बनते हैं। अब इसे हम ढक के चार से पाँच मिनट तक कुक होने देंगे। ये देखिए आधा घंटा हो गया है। आधा घंटा रेस्टिंग टाइम बहुत ज़रूरी है, उससे ज़्यादा चलेगा पर कम नहीं होना चाहिए। आधे घंटे बाद हमारा आटा एकदम रेडी है। उसे फिर से एक बार हम नीट कर लेंगे, फिर से एक बार थोड़ा सा नीट कर लें और उसकी छोटी लोई बना के भटूरे बेलें। तेल गरम होना शुरू कर दें। भटूरे हमेशा गरम तेल में फ्राई करने चाहिए, तभी वो अच्छे से फूलते हैं। आटा सॉफ्ट होना चाहिए, एकदम सॉफ्ट नहीं लेकिन मीडियम सॉफ्ट। ये मेरा भटूरा रेडी है। अब मैं इसे गरम तेल में डालती हूँ। तेल गरम होना बहुत ज़रूरी है। अब ये एक बार जब अच्छे से फूल जाए तो हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए एकदम अच्छे से भटूरा फूल गया है और एकदम इंस्टेंट हमने बनाया है। सिर्फ सोडा वाटर यूज़ किया है और आधे घंटे के लिए रेस्टिंग टाइम दिया है। बस इसे अब पलट लें और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक, अच्छे से गोल्डन कलर आने तक इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है हमें। ये देखिए बहुत बार जब गेस्ट अचानक से आ जाते हैं तो आप भटूरा इंस्टेंट इस तरीके से बना सकते हैं। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। शुगर जो हमने डाली है उससे इसका कलर गोल्डन आया है और सॉल्ट की वजह से इसमें एक अच्छा खटास भी आया है। ये देखिए हमारा एकदम फ्लफ़ी और पफी भटूरा रेडी है। बस ध्यान रखें सोडा हमेशा रूम टेम्परेचर पे रखें, ठंडा ना रखें। हमारे छोले भी अब रेडी हो गए हैं। इसे हमने बाउल में सर्व कर लिया है और जो थोड़ा सा बघार हमने अलग से निकाल के रखा था वो इसके ऊपर डाल दें और इसे सर्व करें गर्मा गर्म भटूरे के साथ। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.